Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
वो रहेगा 290 का।
ओके, रखिएगा इन स्टॉक्स को रडार पे और मेटल्स में वाकई बढ़िया पुल बैक। अच्छा, जो जो पॉकेट्स कल बहुत पिटी थी वो क्विकली बता देता हूं। पहले एक काम करिए, आ, सारे टॉप कॉल्स दिखा दीजिए, फिर मैं जो प्री ओपन सेटल हुआ उस पर जा रहा हूं डिटेल में कवरेज के लिए। तो आज के कॉल्स जो हैं वो आपकी स्क्रीन पर हैं, ये एक्सपर्ट्स को स्टॉक्स जो है पसंद आ रहे हैं। इकलौता सेल कॉल था कैनफिन होम्स, बेचने के मौके 471 का स्टॉप। यूबीएल और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स में खरीदारी करने का मन एक्सपर्ट्स का। 1440 और 1665 दोनों के स्टॉप लॉसेस आप लोग की स्क्रीन पर आते हुए। तो ये वो तीन टॉप ट्रेड्स हैं। डायरेक्टर साहब क्विकली फ्लिप करिए प्लेट को। पालविया साहब कह रहे हैं टीवीएस मोटर्स खरीदारी करने का मन। एचयूएल सतपुते साहब का प्रेफर्ड ट्रेड ट्रिपल टू फाइव का स्टॉप। असित ने कोटक महिंद्रा बैंक की बात करी और साथ में पार्थिव ने एमएम फोर्जिंग्स की बात छेड़ी थी। ये वो सारे टॉप ट्रेड्स हैं आज के सेशन के लिए। और जो प्री ओपन सेटल हुआ है फ्राइडे के दिन, डेढ़ परसेंट का एक गैप अप होगा। 16,040, 16,045 के लेवल, 235 पॉइंट का उछाल। निफ्टी बैंक स्क्रीन पर आएगा, साढ़े चार सौ पॉइंट का अपटिक होगा। तैंतीस सात सौ पैंसठ के जोन्स, सवा परसेंट से थोड़ा एक शेड बेहतर खुलता हुआ आपको नजर आएगा। शुरुआती ब्रेथ गजब की है, बारह इस टू वन के आसपास का रेशियो एडवांसेस के फेवर में। और जो पॉकेट्स कल पेन दे रही थी वो जरा एक एक करके दिखाइएगा। पहले सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट आईटी दिखाइए। आईटी कल उस मैसिव नॉक के बाद इस समय इंडिकेशन दे रहा है पौने दो परसेंट के उछाल के साथ वो पॉकेट शुरुआत करेगी। मेटल्स की अभी सतपुते साहब भी बातचीत कर रहे थे, वो चाइना के स्टिमुलस का पूरा असर दिखेगा। तीन परसेंट उछाल के साथ मेटल इंडेक्स शुरुआत करेगा। ऑटोज अशोक लेलैंड के नंबर्स कह लीजिए, और वैसी जनरल मूड के साथ ऑटोज में एक अच्छा मूव है। डेढ़ परसेंट के आसपास ऑटो इंडेक्स भी मजबूती के साथ शुरुआत होने के इंडिकेशन दे रहा है। वीरू, लेकिन पहले मैं स्टॉक स्पेसिफिक बात में जाता हूं। पहले 16,040 निफ्टी, तैंतीस सात सौ पचास पकड़ लीजिए निफ्टी बैंक। तो जैसा एक्सपेक्ट कर रहे थे वो 200, 250, सवा दो सौ पॉइंट, उसी गैप अप के साथ हम शुरुआत करेंगे। कैसे प्लेस्ड होंगे इस तरह के गैप अप के बाद?
देखिए आशीष, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ये प्री ओपन जो है, मतलब जो सेटल हुआ है वो एक बहुत अच्छी ट्रेजेक्टरी में सेटल हुआ है। ये प्रेशर डालेगा शॉर्ट होल्डर के ऊपर कल के, और 16,020 और 35 के ऊपर अगर हम टिके रहे तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी 16,080, 91, 110 की बनती है। तो आप उसे चेस कर सकते हैं नो डाउट, बट संभल के थोड़ा सा आई थिंक सस्टेन होने दीजिए। सस्टेन होने के पीछे दो महत्वपूर्ण अगर आप देखें फैक्टर रहेंगे, तीन इनफैक्ट, बी टू रिलायंस जो कि 2500 के अगर आप देखें लेवल के ऊपर ट्रेवल करता हुआ, और मेटल्स का शॉर्ट स्क्यूज। आई थिंक ये तीन चीजें अगर आप देखें काफी महत्वपूर्ण रहेगी। और एक और चीज आशीष, तैंतीस सात सौ ये एक पिवट पॉइंट था अगर आप देखें इंटरडे के लिए बैंक निफ्टी के लिए, इसके ऊपर हम ट्रेवल कर रहे हैं। तैंतीस सात सौ के ऊपर अगर निफ्टी बैंक भी ट्रेवल करता है, सस्टेन करता है, तो बहुत स्ट्रॉन्ग स्कोप है आशीष चौंतीस हजार की ट्रेजेक्टरी। लेकिन याद रखिएगा, टर्बुलेंस रहेगी, वोलेटिलिटी रह सकती है और stop losses Nifty bank, Nifty पे फर्स्ट बेस और निफ्टी बैंक में करीब करीब तैंतीस चार सौ चालीस की ट्रेजेक्टरी में स्टॉप लॉस रहेगा। आशीष, अगर रिस्क ले सकते हैं तो गो अहेड।
सकते हैं तो गो अहेड। इंडिकेशन शुरुआती टिक्स में जो प्री ओपन सेटल हुआ है निफ्टी के 50 के 50 कॉन्स्टिट्यूएंट्स इन ग्रीन शुरुआत करेंगे। वो कल का स्टॉक इन फोकस आईटीसी सबसे बड़ा लेगार्ड होगा, लेकिन वो भी आधे परसेंट का उछाल दिखाएगा। मैं दिखाना चाहता हूं दरअसल मैग्नीट्यूड, आधे परसेंट से 3-4 परसेंट सारे निफ्टी फिफ्टी के कॉन्स्टिट्यूएंट्स उछाल दिखाते हुए। Hindalco, Tata steel, JSW steel, तीनों मेटल सबसे टॉप परसेंटेज मूवर्स बनेंगे। ऑटोज में टाटा मोटर्स देखिए स्क्रीन पर आएगा, बढ़िया शुरुआत वहां पे होती हुई नजर आएगी। लेकिन हैवी वेट्स जो वीरू भी मेंशन कर रहे थे, रिलायंस जोड़ दीजिए उसमें इंफोसिस, टीसीएस और जोड़ दीजिए उसमें कुछ private banking majors, HDFC bank, Kotak Mahindra bank, ये वो स्टॉक्स हैं जो शुरुआती चार्ज को लीड करते हुए नजर आएंगे। ऐसे में क्विकली मानस, रिलायंस एक क्विक चार्ट चेक।
तो देखिए, रिलायंस की बात करिए तो रिलायंस में ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जो कि मेरे ख्याल से पच्चीस सौ अस्सी की रेंज में है। और वैसे ही लोअर साइड पे देखिए तो चौबीस सौ रुपए के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। इस रेंज के जब बाहर निकलेगा तब आपको खरीदारी करनी है। अगर पच्चीस सौ अस्सी के ऊपर निकलेगा तब तो आपको सत्ताईस सौ पचहत्तर तक के स्तर देखने को मिल जाएंगे। लेकिन क्योंकि 200 डे मूविंग एवरेज पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, इसलिए अपनी पोजीशन में बने रहिए चौबीस सौ रुपए के स्टॉप लॉस के साथ।
हम्म, रिलायंस आपकी स्क्रीन पर आप देखें पच्चीस सौ बारह पे अगर आप देखें कॉल के जोन के ऊपर आके ट्रेवल करता हुआ, दैट्स गुड. और ये एक एडवांटेज अगर आप देखें। और एक बार जरा एक स्टॉक और लेके आइए, एच डी एफ सी, और आ, क्या कर रहा है एग्जैक्टली देखना चाहूँगा मैं। आ, आपकी राय एच डी एफ सी पर राजेश पालवे जी कैसे अप्रोच करेंगे इस स्टॉक को? ओवरसोल्ड स्टॉक करीब करीब सवा परसेंट का पुल बैक आज सुबह सुबह।
वीरेंद्र जी, पुल बैक ही कहा कहा जाएगा। बाईस सौ इसके लिए मेजर हर्डल है। जब तक ये ट्वेंटी टू हंड्रेड के लेवल को नहीं क्रॉस करेगा थोड़ा सा हमें लगता है कंसोलिडेशन होते हुए दिखेगा। जो मेजर शॉर्ट कवरिंग मूव बनेगा वो ट्वेंटी टू हंड्रेड की रेंज को क्रॉस करने के बाद ही इसमें देखने को मिलेगा। तो अभी ये पुल बैक है तो हमें लगता है कि एक्सटेंड हो सकता है, लेकिन बाईस सौ के लेवल को रिव्यू करना चाहिए ड्यूरिंग द डे. उसको वो सरपास कर पाता है या नहीं कर पाता, वो एक इंपॉर्टेंट लेवल है आज के सेशन के लिए।
ओके, एच डी एफ सी आपकी स्क्रीन पर आप देखें तो पुल बैक है, बट याद रखिएगा बाईस सौ एक मेजर हर्डल है इस स्टॉक के लिए। जब तक वो पार ना करे आई थिंक बहुत अच्छे सर्कमस्टेंसेस नहीं होंगे इस स्टॉक को चेज करने के लिए। और एक दो स्टॉक्स लेके आइए। मेटल्स में से अगर आप देखें जो पुल बैक बहुत सीरियसली अगर आप देखें आप राइट कर सकते हैं, उसमें टाटा स्टील शामिल है, आई थिंक हिंडाल्को और साथ ही साथ अगर आप देखिए वेदांता आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। मेटल्स में पुल बैक एक सौ तिहत्तर पॉइंट ऊपर, याद रखिएगा कल बहुत ही ज्यादा शॉर्टिंग यहाँ पे इन स्टॉक्स में हुई थी। खैर एक काम करते हैं, इस ओपनिंग को अप्रोच करने के लिए कैसे समझें क्या कर रही है ये ओपनिंग, वॉल पे चलते हैं समझने के लिए सीधे आशीष के पास।